हेलो एवरीवन, तो आज मैं लेके आ गई हूँ गोभी की लाजवाब टेस्टी सब्जी। अलग तरीके से हमने बनाया और ख़ास ट्रिप से बनाया है, एकदम यूनिक सब्जी है, तो आप भी ट्राई करना और इसके आगे आप सारी सब्जियाँ भूल जाएंगे, इतना स्वादिष्ट ये बनता है। तो चलिए फिर बना लेते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमने गोभी ले लिया है मार्केट में, अभी फ्रेश गोभी बहुत ही अच्छी अच्छी आ रही है विंटर के सीज़न में। तो हमें क्या करना है, पहले इस तरह से हमने, हमारे पास बड़ी फूल गोभी थी तो हमने इसे हाफ बनाया है। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, इस गोभी को अच्छे से वॉश कर लेंगे, फिर उसके बाद हम यहाँ पर कट लगा लेंगे। तो बहुत ज़्यादा छोटी नहीं कट करना है, एक नॉर्मल साइज़ का कट करना है, जैसे कि गोभी हमारी जो है सब्जी जो है खिली खिली सी रहे। तो इस तरह से एक ही साइज़ का हमें, मतलब बहुत ही बड़ा भी नहीं काटना है और बहुत छोटा भी नहीं, मीडियम साइज़ का हमें इस तरह से कट लगा लेना है। फिर उसी के साथ बीच में ऐसे हम कट लगा लेंगे, देखिए इस तरह से, ताकि जो अब हमारी ये सब्जियाँ मतलब कुक हो तो इसका जो मसाला है, फ्लेवर है, यानी कि रस है, सब जगह अच्छे से पहुंच जाए। ये देखिए इस तरह से बीच बीच में हल्का हल्का सा कट लगा लेंगे। ये देखिए ऐसे ही हम सारे सब्जियों में मतलब इसे सारे गोभी में हम लगा लेंगे। अब इसका जो सॉफ्ट वाले डंठल हैं बहुत सारे हैं मेरे पास, मैं तो इतना ही दिखाई हूँ, उसको हमें छोटे छोटे एकदम पीसेस में कट कर लेना है, इसे भी हम यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर अब हमें करना क्या है, गोभी को हमने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब यहाँ पर हम लेंगे एक बड़ा बर्तन, आप बड़े बर्तन ले लें, किसी बड़े बर्तन में गर्म पानी आप ऐड कर लें, या फिर पहले गोभी डाल लें फिर गर्म पानी डालें। तो यहाँ पर जितनी गोभी हमने आ, मतलब कट किया था वो ऐड कर देंगे। इससे क्या होता है, जितने भी कीड़े कचड़े वगैरह होते हैं गोभी में क्लीन हो जाता है। इसी के साथ यहाँ पर हम थोड़ा सा ऐड कर देंगे नमक, और यहाँ पर और इससे जो बनाने का जो फ्लेवर हल्का सा गोभी अच्छा गर्म पानी रहे तो उससे गोभी क्या होता है हल्का सा आ, मतलब कुक हो जाता है। तो इस तरह से हम हल्दी भी ऐड कर देंगे। हल्दी और यहाँ पर नमक डालकर हमें गोभू गोभी को दो से तीन आ, मतलब मिनट तक हमें अच्छे से इसे इसी में छोड़ देंगे। तो इस तरह से बढ़िया से मिक्स कर लेंगे और दो से तीन मिनट तक छोड़ देते हैं इसे ढक करके। दो से तीन मिनट के बाद हम इसे चेक करेंगे तो ये देखिए ये बढ़िया से हमारी जो गोभी है सेट हो गई हैं। अब इसे हम एक छन्नी में छान लेंगे। ये देखिए इसका आप पानी किसी पेड़ वगैरह में भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर एक प्लेट में हम निकाल लेंगे जितनी गोभी है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे कुछ मसाले डालेंगे। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा ऐड कर दिए हैं आधी चौथाई चम्मच से भी कम लाल मिर्च पाउडर, और यहाँ पर हल्दी पाउडर डाल देंगे। थोड़ा सा आप यहाँ पे चाट मसाला भी डाल दें। फिर उसके बाद यहाँ पर यहाँ पर हम ऐड कर देंगे कसूरी मेथी। इस तरह से इसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, नए तरीके से हमने बनाया है, आप भी ट्राई करना, एकदम आपको मार्केट वाला स्वाद मिलेगा। साथ में यहाँ पर हम ऐड कर देंगे दो से तीन टेबल स्पून बेसन। बेसन डाल के हमें बहुत अच्छे से कोटिंग कर लेना है इस तरह से। ये देखिए बराबर। ऐसे आप सब्ज़ी बनाएँगे ना गोभी का तो बहुत ही ज़्यादा खाने में टेस्टी लगता है और अलग स्वाद से बनता है, कम मेहनत में भी बन जाता है, बहुत ज़्यादा टेस्टी सब्ज़ी। तो यहाँ पर हम लेंगे कढ़ाई और कढ़ाई में हमने यहाँ पर ऑयल, मस्टर्ड ऑयल ऐड किया है और सारी गोभी को हम इस तरह से ऐड कर देंगे। फ्लेम को यहाँ पर हम मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम में हमें दो से तीन मिनट तक गोभी को फ्राई कर लेना है। ये देखिए इस तरह से इससे अच्छे से गोभी कुक भी हो जाती है और फ्लेवर भी बहुत अच्छा लगता है इसका, टेस्ट भी हल्का सा पक भी जाता है गोभी और सौंधी सौंधी सी खुशबू भी आती है इससे। और मसाला के साथ इस तरह से आप कोटिंग कर लिए तो जो गोभी का स्वाद है अलग ही आता है। तो यहाँ पर देखिए हमने अच्छे से गोभी को भून लिया है, थोड़ा सा फ्लेम बढ़ा देंगे और फ्लेम बढ़ाकर एक मिनट तक और भून लेंगे तो गोभी हमारी कुक हो गई है। अब इसे हम निकाल लेते हैं। चलिए दूसरी तैयारी कर लेते हैं। जो हलवाई लोग करते हैं उन्हें वो क्या करते हैं, उसमें डायरेक्ट मसाला इस तरह से नहीं ऐड करते। वो, वो क्या करते हैं, यहाँ पर हमने ले लिया है लहसुन, अदरक और हरी मिर्च, इसे हम बढ़िया से कूट लेंगे। तो इस तरह से हम हल्का सा दरदरा ही कुटनी से कूट लेंगे। ये खास ट्रिक्स है, इससे इस तरह से आप सब्ज़ी बनाएंगे, ट्रस्ट मी ये सब्ज़ी का स्वाद है डिफरेंट ही रहेगा। तो यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर हमने कूट लिया, ये देखिए दरदरा सा हो गया है। अब चलिए हम क्या करेंगे, दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो इसको हम रख देते हैं, इसे बाद में यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर वही कढ़ाई में हमने थोड़ा सा तेल ऑयल किया, मतलब ऐड कर दिया है मस्टर्ड ऑयल, कोई भी ऑयल खाना पसंद करते हैं डाल दें। यहाँ पे जीरा, तेज़पत्ता पाँच से छः हमने ले लिया था। काली मिर्च का फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, ज़रूर ऐड करें। और बस यहाँ पर थोड़ा सा दालचीनी डाल देंगे और हम बढ़िया से तड़का लगा लेंगे। फिर उसके बाद यहाँ पर हम प्याज ऐड कर दिए हैं और प्याज को हमने एक प्याज को इस तरह से चॉप कर लिया है, वो डाल देंगे और प्याज को बढ़िया से सुनहरा होने तक भून लेना है। ये देखिए प्याज का जो कलर है कुछ इस तरह से हो जाए। फिर इसके बाद यहाँ पर जो हमने हरी मिर्च, अदरक ये सब का पेस्ट तैयार किया था वो डाल देंगे डेढ़ चम्मच। उसे डाल करके मिक्स कर लेंगे। आप तीखा अपने हिसाब से रखें फ्रेंड्स। अब यहाँ पे दूसरी तैयारी कर लेते हैं जिससे हमारा मसाला कुक हो रहा है। तो यहाँ पर हम लेंगे एक कटोरी, कटोरी में हम ऐड करेंगे आधी चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इसी के साथ यहाँ पे ऐड कर देंगे आधी चौथाई चम्मच हम ऐड कर दिए हैं हल्दी पाउडर। और इस तरह से मसाला बनाने से जो सब्ज़ी का स्वाद है अलग रहता है और मसाला भी बहुत अच्छे से साथ में ही मिक्सअप हो जाता है। इसी के साथ एक चम्मच हम ऐड कर देंगे धनिया पाउडर। यहाँ पर एक चम्मच हम ले लिए हैं किचन किंग मसाला। अगर आपके पास कोई भी सब्ज़ी मसाला है डाल सकते हैं। और यहाँ पर हम अच्छे से सारे मसाले को मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा पानी डाल के हमें घोल तैयार कर लेना है। आप चाहे तो यहाँ पर पानी की जगह दही भी यूज़ कर सकते हैं और इस तरह से दही डालकर आप इसका बैटर तैयार कर सकते हैं। अब जब आप दही डालेंगे इस तरह से मिक्स करके तो जो सब्ज़ी का टेस्ट है और ही ज़्यादा दुगना है। मेरे पास दही नहीं थे तो हमने पानी से ही तैयार किया। तो यहाँ पर देखिए घोल हमने रेडी कर लिया है सब्ज़ी को और जो हमारे बढ़िया से प्याज है अच्छे से कुक हो गया है, हल्का सा पिंकी सा कलर हो गया है।
अब इसी स्टेज पे हम क्या करेंगे, जो हमने मसाले का घोल तैयार किया था बस वो सारा इस तरह से ऐड कर देंगे। नए ट्रिक से नए तरीके से हमने ये सब्ज़ी बनाया। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और बहुत ही इजी सिंपल तरीके से हमने इसे बनाकर तैयार किया है और आप बहुत ईजिली बना सकते हैं। तो यहाँ पर मसाला डाल करके फ्लेम को मीडियम रखेंगे, लो टू मीडियम फ्लेम में हमें दो से तीन मिनट तक मसाले को अच्छे से भून लेना है प्याज के साथ। फिर इसके बाद यहाँ पर हमने एक टमाटर को पीस लिया है, तो मीडियम साइज़ का टमाटर हमने पीसा है तो वो उसकी प्योरी हम ऐड कर देंगे। प्योरी डालकर हमें टमाटर को बहुत अच्छे से भून लेना है। तो जब हमारे टमाटर और बढ़िया से मसाले सारे भुन जाएंगे तो यहाँ पर हम ऐड कर देंगे मटर। आप कोई भी ले सकते हैं, बॉइल्ड मटर भी ले सकते हैं, हमने बॉइल्ड मटर नहीं लिया है। तो इसी स्टेज पे हम ऐड करेंगे ताकि जो हमारा मटर है अच्छे से पक जाए। तो जब हमारा मसाला जो है हल्का सा कुक रहेगा उसी के साथ हम मटर ऐड कर देंगे तो मसाले के साथ साथ जो है मटर भी अच्छे से कुक हो जाएगा। यहाँ पर फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे, लो टू मीडियम फ्लेम में दो से तीन मिनट तक हमें बढ़िया से मसाले को कुक कर लेना है। तो जब कुछ मसाला इस तरह से हो जाए तो यहाँ पर हम ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर हम ऐड कर देंगे जो गोभी के डंठल है हमने कट करके रेडी किया था, इसी के साथ ऐड कर देंगे तो वो भी कुक हो जाएगा। बहुत ही सॉफ्ट होते हैं तो बहुत जल्दी कुक हो जाएंगे। तो देखिए मसाला कुछ इस तरह से पक करके हो गया। पहले ग्रेवी थोड़ी सी गीली थी, अब ठीक हो गई। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे थोड़ा सा फ्लेम को बढ़ा देंगे और यहाँ पर हम ऐड करेंगे एक कप पानी। तो हमने घर का कप लिया है, नॉर्मल जो कप होता है उसी कप से पानी डाला है। अगर आपको सब्जी जो है आपको थोड़ा सा गीली रखना है तो आप थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, पानी डाल करके जो गोभी फ्राई किया था ना बस वो ऐड कर देंगे। फ्लेम को हमें बढ़ा लेना है। फिर उसके बाद गोभी डालकर हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखिए इस तरह से चला लेंगे। थोड़ा सा आप पानी चाहे तो और डाल सकते हैं अगर आप ग्रेवी वाली सब्ज़ी इसका खाना पसंद करते हैं। तो यहाँ पर सॉल्ट ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से चला लेंगे। आप इसका कलर देखिए, जो गोभी का है बहुत कम टाइम लगता है इसे कुक होने में, क्योंकि गोभी भी ऑलमोस्ट कुक हो गई है, मटर भी कुक हो गया है। तो आपको ज़्यादा नहीं इसे कुक करना है, सिर्फ एक मिनट तक और कुक करना है। तो यहाँ पर फ्लेम को हम हाई रखेंगे, हाई फ्लेम में एक मिनट तक इसे कुक कर लेंगे। उसके बाद हम चेक करेंगे तो ये देखिए जो गोभी है अच्छे से पक गया है और जो सब्ज़ी हमारी है कुक हो गई है। और अब यहाँ पर हम ऐड कर देंगे यहाँ पर गरम मसाला एक चम्मच डाल दिया है। और आप चाहे कसूरी मेथी तो हमने डाला था पहले से, यहाँ पर कुछ नहीं डालेंगे। गरम मसाला डालने के बाद कुछ सेकंड के लिए कुक कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे, इसके बाद फ्लेम को ऑफ कर देंगे। इसी के साथ थोड़ा सा यहाँ गार्निश कर लेंगे। हमने धनिया नहीं हमारे पास है, ख़त्म हो गई थी। तो यहाँ पर थोड़ा सा हम क्या किए हैं, हरी मिर्च को इस तरह से दो हरी मिर्च को कट कर लिया है लंबे स्लाइस में, थोड़ा सा अदरक ले लिए हैं, और ये देखिए सब्ज़ी हमारी जो है बन के हो गई है रेडी। आप इसका लुक देखिए, टेक्सचर देखिए। और जो नहीं भी खाता है ये गोभी और मटर आलू नहीं पसंद होता है वो भी खाएगा। एकदम हलवाई स्टाइल, रेस्टोरेंट स्टाइल बना है। कम मेहनत पे इतना स्वादिष्ट सब्जी बना है, आप किसी को भी खिलाएंगे ना सब आपकी बहुत तारीफ़ करेंगे। और जो नहीं भी खाते हैं गोभी वो भी खाने लगेंगे। तो आप भी इसे पूरी पराठा नान जिससे खाना चाहते हैं इसे सर्व करें। तो आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ऐसे मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। हर हर महादेव।